हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एसर की तरफ से आने वाले super gaming laptop Acer Nitro 5 की। ये लैपटॉप 80,000 रुपए की प्राइस रेंज में सबसे बेस्ट लैपटॉप है, क्योंकि यहाँ पर आपको काफी अच्छी गेमिंग देखने को मिलेगी, साथ ही कंटेंट क्रिएशन भी आपको काफी अच्छा देखने को मिलेगा इस लैपटॉप के साथ में, जो कि आगे हम इस वीडियो में जानेंगे। तो अब कर लेते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। बॉक्स में लैपटॉप देखने को मिल जाता है जो कि अच्छी पैकिंग के साथ आता है। तो यहाँ पर यूजर मैनुअल के साथ एक इन्वेलोप दिया गया है और इस बॉक्स के अंदर एक और बॉक्स दिया गया है जिसमें आपको एक चार्जर देखने को मिल जाता है और यह चार्जर 180 वोल्ट का है और साथ ही SSD यानी कि हार्ड डिस्क को कनेक्ट करने के लिए कनेक्टर भी दिया गया है। तो अब इन सबको रख देते हैं साइड में और देखते हैं अपने लैपटॉप को। तो यहाँ पर लैपटॉप आपको ब्लैक कलर के पाउच में देखने को मिलता है और गेमिंग लैपटॉप होने के कारण ये थोड़ा सा हेवी लैपटॉप है। तो ये वाला लैपटॉप ब्लैक कलर में देखने को मिलता है। ये RGB वाला वेरिएंट है और यहाँ पर आपको एक 16 GB का वेरिएंट भी देखने को मिलता है, लेकिन मैंने RGB का ही वेरिएंट परचेज किया और आगे बताऊंगा क्यों, क्योंकि इसका एक काफी अच्छा बेनिफिट है। बात करें इसके टॉप लिड क्वालिटी की, तो यहाँ पर आपको प्लास्टिक देखने को मिलती है, लेकिन इस बार नई चेसिस देखने को मिल रही है। इस बार ब्लू और रेड लाइन के साथ इस लैपटॉप के टॉप लिड में लेजर प्रिंटिंग डिजाइन दिया गया है, जो कि थोड़ा गेमिंग लुक देता है, साथ ही देखने में भी अच्छा लगता है। तो यहाँ पर आपको टॉप लिड में बहुत ही कम वुबल भी देखने को मिल रहा है। तो इस लैपटॉप के टॉप लिड की क्वालिटी काफी अच्छी है और इस लैपटॉप को बार बार ओपन करने पर भी हिंज से कोई साउंड सुनाई नहीं देता, तो इसकी हिंज क्वालिटी भी काफी अच्छी है। लैपटॉप के बॉटम में भी आपको प्लास्टिक की बॉडी देखने को मिलती है, लेकिन इस प्लास्टिक की क्वालिटी काफी अच्छी है और बॉटम में रबर बैंड की ग्रिप दी गई है। साथ ही बॉटम में एयर इनटेक के लिए आपको काफी बड़ी ग्रिल या इनलेट वॉल दिया गया है। डायमेंशंस की अगर बात करें तो इस लैपटॉप की विड्थ लगभग 360 mm, हाइट 271 mm और थिकनेस लगभग 27 mm है और इसका वेट लगभग 2.5 kg है। तो ये गेमिंग लैपटॉप होने की वजह से थोड़ा थिक और हेवी लैपटॉप है। इस लैपटॉप को हम वन हैंड से आसानी से ओपन कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पर आपको काफी अच्छा वेट डिस्ट्रीब्यूशन दिया गया है। इस कीबोर्ड क्वालिटी की अगर बात करें तो इस लैपटॉप के कीबोर्ड में बिल्कुल कम यानी कि ना के बराबर फ्लेक्स देखने को मिलता है, जिससे इसका कीबोर्ड लंबे समय तक चलने वाला है, क्योंकि जितना कम फ्लेक्स होता है उतनी ही ज्यादा कीबोर्ड की लाइफ होती है। इस लैपटॉप में सभी पोर्ट दिए गए हैं। राइट साइड में दो USB 3.2 Gen 2 port दिए गए हैं, जिसमें 10 Gbps की स्पीड मिलती है और फर्स्ट वाले पोर्ट में पावर ऑफ चार्जिंग का फंक्शन दिया गया है। मतलब बंद लैपटॉप में भी हम इस पोर्ट से अपने स्मार्टफोन या पावर बैंक को चार्ज कर सकते हैं। लेफ्ट साइड में कैंसिकटन लॉक दिया गया है और RJ45 Ethernet port भी दिया गया है। साथ ही एक और USB 3.2 Gen 1 port दिया गया है, जिसमें 5 Gbps की स्पीड मिलती है और लेफ्ट साइड में ही एक और हेडसेट या स्पीकर जैक भी दिया गया है। बैक साइड में भी 3 पोर्ट दिए गए हैं, जिसमें से पहला पोर्ट पावर डिलीवरी के लिए है, दूसरे वाला port USB Type C 3.2 Gen port दिया गया है, जो कि एक फुल फंक्शनिंग Thunderbolt 4 port है, जिसमें 40 Gbps की स्पीड मिलती है और ये वाला पोर्ट 65 वोल्ट की टाइप सी चार्जिंग को सपोर्ट करता है और बैक साइड में ही डिस्प्ले आउटपुट के लिए HDMI port भी दिया गया है।
इस लैपटॉप में आपको फुल साइज का बैकलिट कीबोर्ड दिया गया है, साथ ही इसमें आपको की ट्रेवल भी काफी अच्छा देखने को मिलता है। इस लैपटॉप का कीबोर्ड व्हाइट एसेंट के साथ आता है निट्रो की तथा गेमिंग में यूज होने वाली WSD और एरो की को हाईलाइट किया गया है ताकि कम विजिबिलिटी में भी इन कीज को आसानी से देख सके। इस लैपटॉप में पर की RGB तो नहीं दिया गया है, लेकिन यहाँ पर आपको 4 जोन RGB keyboard दिया गया है। इस लैपटॉप में आपको 4 लेवल का कीबोर्ड ब्राइटनेस देखने को मिलता है और जो 4 जोन RGB keyboard दिया गया है उसे हम निट्रोसेंस सॉफ्टवेयर की सहायता से कस्टमाइज कर सकते हैं। इस सॉफ्टवेयर में स्टेटिक और डायनामिक मोड दिए गए और डायनामिक मोड में ही 5 और कीबोर्ड को कस्टमाइज करने के लिए मोड दिए गए हैं, जिनकी सहायता से हम कीबोर्ड की बैकलिट को अलग अलग एनिमेशन दे सकते हैं। तो इन्हीं फीचर्स की वजह से इस प्राइस रेंज में आने वाले सभी लैपटॉपों के कीबोर्ड से इस लैपटॉप का कीबोर्ड सबसे बेहतर है। इस लैपटॉप में 15.6 इंच का बड़ा सा 1920 बाई 1080 पिक्सल रिजोल्यूशन वाला full HD plus IPS LCD panel दिया गया है, जिसका एस्पेक्ट रेशियो 16:9 है। इस लैपटॉप की डिस्प्ले में 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट और 3 मिली सेकेंड का रिएक्शन टाइम देखने को मिल जाता है, जो कि गेमर्स के लिए अच्छा है। ये laptop Acer comfy view technology के साथ आता है, इसी कारण इसकी डिस्प्ले में आपको कलर भी काफी अच्छे देखने को मिलते हैं। NTSC के बारे में तो एसर ने कोई जानकारी नहीं दी है, लेकिन देखने से ऐसा लगता है कि इस लैपटॉप में 45% से ज्यादा का NTSC दिया गया है। ब्राइटनेस के बारे में भी एसर ने कोई जानकारी नहीं दी है, लेकिन जब हमने इस लैपटॉप को 300 निट्स ब्राइटनेस वाले लैपटॉप से कंपेयर किया तो ऐसा लगा कि इसकी ब्राइटनेस 250 निट्स से ज्यादा और 300 निट्स से कम की है। तो इस लैपटॉप में बढ़िया रिफ्रेश रेट, अच्छा ब्राइटनेस और क्विक रेस्पॉन्सिव डिस्प्ले दिया गया है। बड़ी साइज की IPS display के साथ 2 वोट के डुअल बॉटम फायरिंग स्पीकर दिए गए हैं और जब हमने इस लैपटॉप का साउंड टेस्ट किया, जो कि आप देख सकते हो, तब इसने 80 से 85 डेसिबल का साउंड जनरेट किया, जो कि एक एवरेज साउंड है। और पहली बार Nitro 5 laptop में DTS-X sound का सपोर्ट दिया गया है, जो कि सिर्फ आपको हेडफोन में देखने को मिलता है और इसमें आपको 6 अलग अलग मोड देखने को मिल जाते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। इस लैपटॉप में आपको 3200 मेगाहर्ट्ज की DDR4 RAM type का सपोर्ट दिया गया है। ये वाला लैपटॉप 8 GB और 16 GB RAM और 512 GB storage variant के साथ आता है और इस लैपटॉप की रैम को मैक्सिमम 32 GB तक एक्सटेंड किया जा सकता है। इस लैपटॉप में 512 GB का NVMe PCI Gen 4 SSD दिया गया है और जब हमने इस लैपटॉप पर क्रिस्टल डिस्क मार्क टेस्ट किया तो इसकी रीड स्पीड लगभग 6400 Mbps और राइट स्पीड लगभग 5000 Mbps देखने को मिली, जो कि इस प्राइस रेंज में आने वाले लैपटॉपों में मिलने वाली PCI Gen 3 SSD के कंपैरिजन में 2 गुनी है। तो इस लैपटॉप में बढ़िया रैम और स्टोरेज का सपोर्ट दिया गया है।
और जब हमने इस लैपटॉप पर बूट टेस्ट किया तो इस लैपटॉप को बूट होने में 8 से 10 सेकंड का टाइम लगा और ये सब पॉसिबल हो पाया Gen 4 SSD के कारण, जो कि काफी फास्ट है। रैम और स्टोरेज से रिलेटेड अगर कुछ इंपॉर्टेंट FAQ की बात करें तो इस लैपटॉप में आपको स्टोरेज एक्सपेंशन के काफी अच्छे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। इस लैपटॉप में आपको 512 GB का SSD तो दिया गया है, साथ ही एक एक्स्ट्रा SSD का स्लॉट भी दिया गया है और एक आपको एक्स्ट्रा हार्ड डिस्क के लिए भी स्लॉट देखने को मिल जाता है, यानी कि यहाँ पर आपको टोटल 3 स्टोरेज के ऑप्शन देखने को मिलते हैं। क्या ये वाला लैपटॉप DDR5 RAM type को सपोर्ट करता है? तो ये वाला लैपटॉप सिर्फ DDR4 RAM type को ही सपोर्ट करता है, क्योंकि अलग अलग टाइप की रैम के लिए पिंस की संख्या अलग होती है। ये वाला लैपटॉप का 8GB RAM variant खरीदना 16GB की तुलना में बेहतर क्यों है? तो देखो ऐसा है कि जो 8GB और 16GB के रैम वेरिएंट वाला ये लैपटॉप है उसमें आपको 3000 की प्राइस का डिफरेंस देखने को मिलता है। और अगर आप अपने से 3000 रुपए और ऐड कर दो, यानी कि अगर टोटल 6000 रुपए में 16-16 GB की अगर दो रैम खरीद कर इसे अगर 32 GB RAM variant बनाया जा सकता है। इसके बाद इस लैपटॉप की जो गेमिंग परफॉर्मेंस है वो काफी बेहतरीन रहने वाली है। साथ ही वीडियो एडिटिंग या ग्राफिक्स रिलेटेड कोई भी सॉफ्टवेयर हो वो काफी स्मूथ चलेंगे। इसी वजह से मैं बोल रहा हूँ कि आपको 8GB का रैम वेरिएंट खरीदना चाहिए, साथ ही 3000 और ऐड करके आप इसकी रैम को मैक्सिमम 32 GB तक एक्सटेंड कर दो। उसके बाद यहाँ पर आपको गेमिंग में काफी मजा आने वाला है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की अगर बात करें तो क्या इसकी रैम को हम अपने थ्रू अपग्रेड कर सकते हैं? तो देखो अपने थ्रू अपग्रेड तो कर सकते हैं, लेकिन जब मैंने एसर के सर्विस सेंटर से कॉन्टेक्ट किया तो उन्होंने मुझसे बोला कि अगर आप अपने थ्रू अपग्रेड करते हो तो आपकी वारंटी वॉइड हो जाएगी। तो मैं आपसे को एक ही सजेशन दूंगा कि आपको यहाँ पर एसर के सर्विस सेंटर पर विजिट करना चाहिए और वहां पर आपको जो रैम अपग्रेडेबल का चार्जेज होता है 767 रुपीज पे करने होंगे और साथ ही आपको रैम लेके जानी होगी या परचेज करके उनको देनी होगी और वो आपको अपग्रेड करके दे देंगे। इसके लिए आपसे 767 रुपए का चार्ज लिया जाएगा। इस लैपटॉप में Intel core i5 12 generation 12500H processor दिया गया है, जो कि एक 12 कोर और 16 थ्रेड का प्रोसेसर है, जिसमें आपको 4 परफॉर्मेंस कोर मल्टी थ्रेडेड दिए गए हैं, मतलब कि टोटल 8 कोर जिनकी बेस स्पीड 2.5 गीगाहर्ट्ज और बूस्ट स्पीड 4.5 गीगाहर्ट्ज है, और 8 एफिशिएंसी कोर जो कि सिंगल थ्रेडेड है जिनकी बेस स्पीड 1.8 गीगाहर्ट्ज और बूस्ट स्पीड 3.3 गीगाहर्ट्ज है। और इस लैपटॉप में 18 MB का L3 cache memory दिया गया है, जो कि बहुत ही अच्छा है। तो इस लैपटॉप के साथ 4 एक्स्ट्रा फिजिकल कोर दिए गए, जबकि इस प्राइस रेंज में आने वाले अन्य processor Intel core i7 11 generation, Ryzen 7 6800H और 5800H में आपको 8 ही फिजिकल कोर दिए गए हैं। तो इस लैपटॉप की मल्टीटास्किंग परफॉर्मेंस काफी अच्छी रहने वाली है। साथ ही कंटेंट क्रिएशन जैसे वीडियो और फोटो एडिटिंग इस लैपटॉप के साथ आपको अच्छी देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर आपको 12 फिजिकल कोर वाला CPU दिया गया है और ये वाले एप्लीकेशन CPU का ही ज्यादा यूज करते हैं। इस लैपटॉप में आपको इंटीग्रेटेड इंटेल UHD graphics दिया गया है, जो कि नॉर्मल यूजेज के लिए काफी अच्छा है। और इस लैपटॉप में आपको NVIDIA GeForce RTX 3050 4 GB का डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड दिया गया है, जो कि 95 वोट की मैक्सिमम TGP के साथ आता है। इस लैपटॉप के थर्मल्स की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको काफी अच्छे थर्मल्स देखने को मिलेंगे, क्योंकि इस लैपटॉप में एयर इनटेक के लिए आपको दो एयर इनटेक वॉल दिए गए, जिसमें एक कीबोर्ड के ऊपर जबकि दूसरे वाला लैपटॉप के नीचे की साइड है, और 4 एग्जॉस्ट वॉल दिए गए, दो दोनों साइड में जबकि दो लैपटॉप के पीछे की साइड दिए गए। इस लैपटॉप में CPU और GPU के लिए दो अलग अलग फैन दिए गए, जिनकी स्पीड निट्रोसेंस से कंट्रोल की जा सकती है। निट्रोसेंस में परफॉर्मेंस के लिए 3 मोड दिए गए हैं, क्वाइट, डिफॉल्ट और परफॉर्मेंस मोड। परफॉर्मेंस मोड में आपको बेस्ट परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी, लेकिन इसके लिए आपको अपने लैपटॉप को चार्जर से प्लग इन करके रखना होगा। तो परफॉर्मेंस में ये लैपटॉप इस प्राइस रेंज में आने वाले Asus, Lenovo, HP और MSI के लैपटॉप से बेहतर है, क्योंकि इस लैपटॉप में बढ़िया CPU दिया गया है, जिसकी वजह से कंटेंट क्रिएशन वाले ऐप भी स्मूथली चलेंगे और साथ ही अच्छा GPU दिया होने के कारण गेमिंग के साथ साथ ग्राफिक्स रिलेटेड वर्क भी आसानी से इस लैपटॉप पर किए जा सकेंगे। इस लैपटॉप में 57.5 वोट की 4 सेल की लिथियम आयन बैटरी दी गई है और 180 वोट का चार्जर दिया गया है, जो कि इस लैपटॉप को लगभग 1.5 आवर में फुल चार्ज कर देता है। और थंडरबोल्ट पोर्ट दिया होने के कारण 65 वोट की टाइप सी चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है। एसर क्लेम करता है कि ये लैपटॉप 5 our का बैटरी बैकअप देगा, लेकिन मैं आपको बता दूं अगर आप नॉर्मल यूज करोगे तो 3 आवर का, और अगर आप हेवी वर्क जैसे वीडियो एडिटिंग, गेमिंग में आपको मैक्सिमम 1.5 our का ही बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। यही इस लैपटॉप की सबसे बड़ी कमी है, क्योंकि यहाँ पर आपको एक कम कैपेसिटी की बैटरी दी गई है। इस लैपटॉप में ब्लूटूथ 5.2, इंटेल किलर वाईफाई 6 और इंटेल किलर इथरनेट पोर्ट दिया गया है। डिस्प्ले आउटपुट के लिए भी फुल फंक्शनिंग थंडरबोल्ट 4.0 और HDMI 2.1 display output port दिया गया है, यानी कि आप इस लैपटॉप के साथ एक साथ दो डिस्प्ले आउटपुट ले सकते हो। तो इस लैपटॉप के साथ कनेक्टिविटी अच्छी दी गई है। मैंने इस लैपटॉप पर अभी तक गेम टेस्ट तो नहीं किए, लेकिन लगभग सारे के सारे बेंचमार्क टेस्ट किए हैं और ये वाले सभी टेस्ट मैंने परफॉर्मेंस मोड पर किए हैं। तो सबसे पहले सिनेबेंच R23 पर इस लैपटॉप को सिंगल कोर में 1718 पॉइंट और मल्टी कोर में लगभग 14,000 पॉइंट मिले हैं, जो कि एक अच्छा स्कोर है। गीकबेंच 6 पर सिंगल कोर में 2088 और मल्टी कोर में 6015 पॉइंट मिले हैं। 3D time spy पर ग्राफिक्स में 5511 पॉइंट, CPU में 7118 पॉइंट और ओवरऑल 5704 पॉइंट मिले हैं, जबकि इस प्राइस रेंज में आने वाले लैपटॉप का ओवरऑल एवरेज स्कोर लगभग 5440 पॉइंट है। और इस लैपटॉप पर हमने और टेस्ट भी किए हैं, जैसे कि cross mark, PC mark 10, PC mark performance test, जिनका बेंचमार्क स्कोर स्क्रीन पर शो हो रहा होगा। इस लैपटॉप के CPU को सभी बेंचमार्क पर अच्छा स्कोर मिला है, तो कंटेंट क्रिएशन के लिए भी ये लैपटॉप अच्छा है।
CPU के साथ साथ हमने इस लैपटॉप पर कुछ GPU test भी किए और सबसे पहले हमने ब्लेंडर 3.5 रन किया, जिसमें मॉन्स्टर में 790 सैंपल पर मिनट, जंक शॉप में 192 सैंपल पर मिनट और क्लासरूम में 374 सैंपल पर मिनट का स्कोर देखने को मिला, जो कि काफी अच्छा स्कोर है। यूनी इंजन हेवन 4.0 बेंचमार्क पर ओपन GL में एवरेज 125 FPS और डायरेक्ट 3D 11 में एवरेज 149 FPS देखने को मिले, जो कि एक बढ़िया स्कोर है। और मैंने सुपर पोजीशन बेंचमार्क 1080 पिक्सल पर और हाई सेटिंग पर रन किया तो ओपन GL में लगभग 6900 का स्कोर और एवरेज 60 FPS का फ्रेम रेट देखने को मिला और डायरेक्ट एक्स में 7447 का स्कोर और एवरेज 70 FPS का फ्रेम रेट देखने को मिला। तो इन बेंचमार्क से एक बात क्लियर है कि इस लैपटॉप पर 1080 पिक्सल पर फुल HD में आप अच्छी गेमिंग कर पाओगे। कंक्लूजन की अगर बात करूं तो इस लैपटॉप को मैंने Asus TUF-F15, HP Victus Gaming, Lenovo IdeaPad Gaming 3, MSI GF66 Katana और इस प्राइस रेंज में आने वाले सभी लैपटॉपों के साथ कंपेयर किया तो इस लैपटॉप में सबसे बेस्ट प्रोसेसर दिया गया है, बेहतरीन कीबोर्ड दिया गया है, Gen 4 का SSD और अच्छा स्टोरेज एक्सपेंशन का सपोर्ट भी दिया गया है और बढ़िया डिस्प्ले के साथ साथ कनेक्टिविटी भी अच्छी दी गई है। अगर इस लैपटॉप के कमी की बात करूं तो बैटरी की कैपेसिटी कम दी गई है, MS office भी मिसिंग है और अगर DDR5 RAM type का सपोर्ट होता तो ये लैपटॉप 90,000 रुपए की प्राइस रेंज में भी सबसे बेहतरीन लैपटॉप होता। इस वीडियो को देखने के बाद में आपके दिमाग में कुछ क्वेश्चन चल रहे होंगे, जैसे कि क्या ये लैपटॉप 80,000 रुपए की प्राइस में सबसे बेहतर लैपटॉप है? तो ये वाला लैपटॉप 80,000 रुपए की प्राइस रेंज में सभी यूजर जैसे कि कंटेंट क्रिएटर, गेमर्स और ग्राफिक रिलेटेड वर्क वाले यूजर्स के लिए भी सबसे बेस्ट लैपटॉप है। तो इस वीडियो में इतना ही। अब आप कमेंट करके बताइए कि आपको ये लैपटॉप कैसा लगा और अगर आपका कोई क्वेश्चन या सजेशन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं।